नमस्कार दोस्तों, मैं अमित आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं samanya vigyan के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि बार-बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सो इस वीडियो में आप लोग शुरू से अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा और इन क्वेश्चंस को आप लोग अपने नोटबुक में नोट करते रहिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोग pdf चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है ताकि आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत ना हो। ठीक है, वहाँ से आप लोग pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ कई बार बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं टेलीग्राम पे, आ, शेयर करता हूँ, सो इस नज़रिए से भी वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर पहली बार हमारे चैनल पे विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। ठीक है दोस्तों, एक जानकारी और देना चाहता हूं आपको कि, अ, एक, एक हज़ार क्वेश्चन सीरीज़ का, एक हज़ार क्वेश्चंस का मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, उसमें उसका pdf मैंने तैयार किया है। उस pdf को अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं, ठीक है, जो कि, आ, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है उसके अंदर, तो आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया है, ठीक है, वहाँ से जाके। बाकी जो लोग NMDC वाले हैं वो लोग, उनके लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि NMDC में तो 70 नंबर का gk आना है, ठीक है ना। और उसके अलावा NMDC वालों के लिए मॉडल पेपर भी मैंने तैयार किया, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से जाके आप लोग, आ, मॉडल पेपर को भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट और है कि आप लोग अपनी तैयारी को करते रहिए। ठीक है, आप लोग अभी तैयारी करते रहेंगे तो आपको एग्ज़ाम के आसपास जब एग्ज़ाम की डेट आ जाएगी उस समय आपको दिक्कत नहीं होगी ज़्यादा, क्योंकि आप लोग पहले से अगर प्रिपेयर होंगे तो आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। ठीक है, क्योंकि अब आपको पता है कि एग्ज़ाम आने ही वाला है, कभी भी इसकी घोषणा हो सकती है, कभी भी विज्ञप्ति जारी हो सकता है। ठीक है, NMDC वालों के लिए भी ये लागू है। NMDC वालों को तो फॉर्म पड़ चुका था, ठीक है, उनके एग्ज़ाम होने रह गए थे, तो उनको, उनके लिए भी ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ठीक है, कि वो तैयारी करते रहें। ठीक है ना, चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है, रक्त के थक्का बनने में सहायक है। ठीक है, तो रक्त के थक्का बनने में क्या सहायक होता है? हमारे ब्लड का एक पार्ट है। ठीक है, आपको पता है कि ब्लड के चार कंपोनेंट हैं। कौन-कौन से? अभी तक जो ज्ञात है वो चार कंपोनेंट है। क्या-क्या? एक तो आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है और प्लेटलेट्स है, और एक क्या है, प्लाज्मा है। तो चार कंपोनेंट्स होते हैं, उनमें प्लेटलेट्स जो है रक्त के थक्का बनने में भी सहायक होता है। ठीक है, ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन सहायक है? ठीक है, तो रक्त का थक्का जमने के लिए प्लेटलेट्स सहायक होता है। साथ ही साथ विटामिन कौन सा सहायक होता है, तो विटामिन के सहायक होता है, ठीक है। विटामिन के जो है रक्त का थक्का जमने में सहायक होता है। या फिर कई बार एग्जाम में ऐसे पूछ लिया जाता है कि रक्त का थक्का जमने के लिए कौन सा विटामिन उत्तरदायी होता है, तो यहाँ पर जो आंसर होगा विटामिन के होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, रुधिर का तरल भाग होता है, ठीक है। तो रुधिर का जो तरल भाग होता है वो होता है प्लाज्मा। बाकी जो प्लेटलेट्स है, आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, ये तरल नहीं होते हैं। ये सब क्या होते हैं, इस ये सब प्लाज्मा में घुले रहते हैं, प्लाज्मा में तैरते रहते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर तीन भी आपका कंप्लीट हो गया। अगला देखते हैं, रक्त का कितना परसेंट भाग प्लाज्मा होता है, ठीक है। तो रक्त का 60 परसेंट भाग, कितना परसेंट भाग, 60 परसेंट भाग जो है वो प्लाज्मा होता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था है, ठीक है। अब आप लोगों ने, हमने बहुत बार पढ़ा है, बचपन से पढ़ा था कि पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है मुख्यतः, ठीक है। कौन कौन सी, ठोस, द्रव और गैस। लेकिन उसके अलावा भी वैज्ञानिकों ने एक चौथी अवस्था की खोज की, वो है प्लाज्मा अवस्था, ठीक है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को भी आप लोग याद रखिएगा, इसका आंसर भी आपको याद रखना होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, प्लेटलेट्स की मृत्यु होती है। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा संशय ये है कि इसमें किस तरीके से प्रश्न को पूछा जाना चाहिए था, टाइपिंग मिस्टेक है। प्लेटलेट्स की मृत्यु कहाँ होती है, ठीक है। तो कहाँ पर होती है, तो प्लीहा में होती है, स्प्लीन में होती है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। प्रश्न है, रक्त में पाई जाने वाली धातु है, ठीक है। तो रक्त में कौन सी धातु पाई जाती है, तो आपको पता है कि रक्त में जो है हीमोग्लोबिन पाया जाता है, जो कि हिम यानी कि आयरन से और एक प्रोटीन ग्लोबिन नामक प्रोटीन से मिलके बना होता है, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन बन जाता है ना। तो हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है, यानी कि हमारे रक्त का एक महत्वपूर्ण हिस्सा क्या है, आयरन है, लोहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आ, ये जो आंसर है लोहा या फिर आयरन, वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला, आरबीसी का कब्रगाह यानी शमशान है कौन सा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, तो अभी मैंने पिछले प्रश्न में बताया था कि आरबीसी वहाँ पे प्लेटलेट्स का पूछा गया था, लेकिन यहाँ पे आरबीसी का पूछा गया है। आरबीसी का कब्रगाह यानी कि शमशान है क्या है, वो भी प्लीहा ही है, ठीक है। डब्ल्यूबीसी या फिर आरबीसी, ठीक है, या फिर प्लेटलेट्स जो भी हैं, अगर ये बॉडी के अंदर हैं और उनकी मृत्यु होती है तो वो कहाँ जाएंगे, तो वो उनको ख़त्म करने का काम कौन करता है, तो वो करता है हमारा प्लीहा यानी कि स्प्लीन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। ब्लड बैंक कहलाता है, हमारे बॉडी का ब्लड बैंक क्या कौन सा अंग कहलाता है? तो वो कहलाता है प्लीहा, यानी कि क्या कहलाता है? प्लीहा यानी कि स्प्लीन कहलाता है, ठीक है। अच्छा, रक्त समूह होते हैं, कितने प्रकार के रक्त समूह होते हैं? तो हमारे बॉडी में चार प्रकार के रक्त समूह पाए जाते हैं, ब्लड ग्रुप पाए जाते हैं। कौन कौन से? Blood group A, blood group B, blood group A B और ब्लड ग्रुप ओ, ठीक है। अगला प्रश्न है, ब्लड बैंक में रक्त को सुरक्षित रखा जाता है तो कितने डिग्री फ़ारेनहाइट पर रखा जाता है दोस्तों? तो ये रखा जाता है 40 डिग्री फ़ारेनहाइट पर, ठीक है। कितने पे? 40 डिग्री फ़ारेनहाइट पे इसको आ, सुरक्षित रखा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, रक्त समूह की खोज किसने की थी? ठीक है, तो किसने की थी? तो अभी मैंने पिछले प्रश्न में बताया था, कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, सर्वदाता रक्त समूह है, ठीक है, यानी कि जो रक्त ऐसा कौन सा रक्त समूह है जो सबको अपना ब्लड डोनेट कर सकता है? तो वो है ब्लड ग्रुप ओ, ठीक है। ब्लड ग्रुप ओ जो है ये सबको अपना रक्त डोनेट कर सकता है, दे सकता है, लेकिन ले नहीं सकता है, दे सकता है सबको, ठीक है। अगर हम बात करेंगे सर्वग्राही रक्त समूह का, यानी कि सबसे ब्लड ले सकता है, कोई सा भी ब्लड ग्रुप हो वो एक्सेप्ट कर सकता है, तो वो है हमारा ए बी ब्लड ग्रुप, ठीक है। तो ब्लड ग्रुप ए बी जो है वो सर्वग्राही रक्त समूह है, ठीक है। अगला प्रश्न है, आर एच फैक्टर संबंधित है, ठीक है, किससे संबंधित होता है आर एच फैक्टर? तो ये संबंधित होता है रक्त से। किससे? रक्त से संबंधित होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, आर एच फैक्टर का खोज किसने किया था? तो आर एच फैक्टर की खोज किसने की थी? तो लैंडस्टीनर ने की थी और वीनर ने की थी, ठीक है। यहाँ पर लैंडस्टीनर और वीनर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रक्तचाप नियंत्रित होता है किससे होता है? तो एक ग्रंथि पाई जाती है हमारे बॉडी में, वो पाई जाती है एड्रिनल ग्रंथि, ठीक है। एड्रिनल ग्रंथि जो है वो हमारे रक्तचाप को नियंत्रित करती है। अगला प्रश्न, रक्त को शुद्ध करता है, यानी कि पूछा गया है कि रक्त को कौन शुद्ध करता है? तो हमारे बॉडी का एक अंग है जिसको हम बोलते हैं किडनी, वो हमारे रक्त को शुद्ध करता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया है, ठीक है। तो रक्त का शुद्धिकरण क्या कहलाता है? वो कहलाता है डायलिसिस कहलाता है, ठीक है। हॉस्पिटल में बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा, सुना होगा कि किडनी फेल हो गई है, तो किडनी फेल होने के बाद या फिर किडनी प्रॉपर तरीके से काम नहीं करती है तो उसका क्या करना पड़ता है, उस व्यक्ति का डायलिसिस कराना पड़ता है, ठीक है। तो डायलिसिस में वही करते हैं हम लोग, क्या करते हैं, ब्लड को शुद्ध करते हैं, ठीक है। बॉडी के अंदर जो टॉक्सिक पदार्थ हैं वो उनको हम क्या करते हैं, डायलिसिस के द्वारा रक्त से बाहर निकालते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, मूत्र का निर्माण होता है यानी कि यूरिन का निर्माण होता है किसमें होता है? तो वृक्क में होता है। कहाँ पर होता है? वृक्क यानी कि किडनी में होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। ये जो प्रश्न है ये आप लोगों के लिए है, आप लोग इसका उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। ठीक है, तो मुझे बताइएगा कि वृक्क का भार होता है कितना होता है, वृक्क का भार यानी किडनी का भार कितना होता है, और साथ में लिखिएगा इसका शेप कैसा होता है यानी आकार कैसा होता है, किसकी तरह दिखता है और हमारे बॉडी में कितना पाया जाता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो जो है आपको अच्छा लगा होगा और आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए, आप लोगों के एग्ज़ाम में जो है सहायक सिद्ध होगा। तो इसी के साथ ही लेते हैं विदा, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।